Hello friend, welcome to my channel JD science classes में आप सभी का स्वागत है। आज हम इसमें घटना चक्र टो के जो है प्रैक्टिस करेंगे, जिसमें हम मैथ के पार्ट को कवर करेंगे, फिर आपको हिंदी, जीएस और इंग्लिश के अलग अलग पार्ट में कराएंगे, ठीक है। तो आज का हमारा ये प्रैक्टिस सेट पहला होगा मैथ का, ठीक है, इसमें मैथ पढ़ेंगे। तो आज का हमारा ये प्रैक्टिस सेट प्रथम होगा, जिसमें हम Allahabad group C, group D और स्टोनो और driver के लिए ये उपयोगी होगा, ठीक है। आशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे और आपकी तैयारी अच्छी चल रही होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा और बेल आइकन प्रेस कर दीजिएगा ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलता रहेगा, ठीक है। तो इसमें दस प्रैक्टिस सेट है, आपको दसों करा देंगे, ठीक है। चलिए भी देखते हैं। देखिए इसकी परीक्षा आपको जल्दी ही हो जाएगी भी, ठीक है। तो आपको मान चलिए दिसंबर में ही होने की संभावना है, तो आप तैयारी अपनी करते रहिए। चलिए भी देखिए, मैथ जानते हैं, मैथ आपका महत्वपूर्ण निभाएगा इसमें रोल, क्योंकि आपको हिंदी कर लेंगे, जीएस भी आपका बन जाएगा और इंग्लिश इंग्लिश और मैथ इसमें ज़्यादा आपको पढ़ना है, ठीक है। चलिए आइए देखते हैं। पहला प्रश्न है, दो संख्याओं का योग उनसठ है और उनका गुणनफल ग्यारह सौ पचास है, उनके वर्गों का योग ज्ञात कीजिए, ठीक है भाई। तो आज देखिए पहला स्टेप कह रहा है कि दो संख्याओं का योग उनसठ है, मतलब मान लीजिए एक संख्या ए है और प्लस बी है, इनका भाई फर्स्ट संख्या सेकंड संख्या, इनका योग कह रहे हैं कि फाइव नाइन है, उनसठ है, ठीक है। आप कह रहे हैं कि इनका गुणनफल मतलब गुणा इन्हीं का ए गुणे बी इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई ग्यारह सौ पचास, ठीक है। ये आपका दिया है, ठीक है, ये आपका दिया है। तो आप ए प्लस बी का और निकालना क्या है, वर्गों का योग, मतलब निकालना A square plus B square, ठीक है, एक क्वेश्चन मार्क, ठीक है, ये निकालना है A square plus B square आपको यहाँ निकालना है, ठीक है। तो आपको ए प्लस बी का होल स्क्वायर फार्मूला लगा दीजिए, वही आएगा। देखिए A square A plus B का होल स्क्वायर ऐसे भी फार्मूला ये लिख सकते हैं, ठीक है, A plus B whole square minus two two A B, ठीक है, ये आपके फार्मूला है भाई। ए प्लस बी का होल स्क्वायर आपका फार्मूला होता है A square plus B square plus two A B, तो ये टू ए को इधर ला लिए तो ए माइनस में ही तो आएगा, अब इसी पे आप रख दीजिए। चलिए ए प्लस बी का वैल्यू है फाइव नाइन, ठीक है भाई, फाइव नाइन, ठीक है, और minus two A into B की वैल्यू कितनी है ग्यारह सौ पचास, ग्यारह सौ पचास, सॉल्व कर लीजिए भी इसी को, तो ये हो जाएगा। देखिए उनसठ का स्क्वायर करेंगे तो स्क्वायर करना आप जानते हैं, ये नाइन का पहले स्क्वायर कर देंगे इक्यासी, क्या हो जाएगा यहाँ इधर लिख दे रहे हैं इक्यासी के नाइन नौ नौ इक्यासी, ठीक है, एक और कैरी आप आठ, और देखिए नौ पचे पैंतालीस और पैंतालीस का डबल कर दीजिए, क्या हो जाएगा नब्बे, ठीक है, नब्बे और आठ कैरी अट्ठानवे, ठीक है भाई अट्ठानवे, तो कैरी अब नाइन हो गई। अब ये लास्ट का फाइव का स्क्वायर कर दीजिए, फाइव फाइव जा ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव और नौ जोड़ दीजिए चौंतीस आ जाएगा, ठीक है भाई चौंतीस, तो चौंतीस सौ इक्यासी आ गया माइनस। अब देखिए दो गुणे ग्यारह सौ पचास, ग्यारह सौ पचास करेंगे तो ये तेईस सौ आ जाएगा, इसका गुणा करेंगे तो थ्री जीरो जीरो, ठीक है भाई। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो कितना आ जाएगा, देखिए वन आ जाएगा, एट आ जाएगा और वन आ जाएगा वन आ जाएगा, मतलब ग्यारह सौ इक्यासी, ठीक है। ऑप्शन कौन हो जाएगा आपका, ऑप्शन नंबर देखिए यहाँ पे डी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये इस तरह से आपको कर लेना, ठीक है। तो आपको वहाँ पे एग्जाम में ये ए प्लस बी आप डायरेक्ट इस, इसी फार्मूला पे आप रखिएगा, ठीक है, डायरेक्ट फार्मूला पे रखिएगा, ये मत लिखिए, मैं आपको बताया है, ठीक है, बताया हूँ सिर्फ कि आपको कैसे करना है, लेकिन वहाँ डायरेक्ट आप A plus B A square plus B square लिखिएगा, या डायरेक्ट ए प्लस बी का whole square minus two A B पे रख के आप जल्दी से कर लीजिएगा, ठीक है। एग्जाम में इतना नहीं करना है आपको। चलिए कैसे आया ये आपको हमने बतलाया, ठीक है भाई। चलिए आइए देखते हैं अगला है, करें दिए गए व्यंजक का मान ज्ञात करें। देखिए इसमें आपको व्यंजक दिया है तो इसमें बॉडमास रूल लगाना है आपको, बस और कुछ नहीं करना है। देखिए तो पहले इसी से आपको जल्दी से करने का मतलब है कि देखिए बावन प्लस ग्यारह ग्यारह सौ सत्तर भागे छब्बीस प्लस तेरह गुणे दो, ठीक है, और नीचे आपका बटे में है, तो हम पहले क्यों ना ऊपर वाला सॉल्व कर लें, ठीक है, नीचे वाला भी सॉल्व करके डिवाइड कर देंगे। क्या करना, देखिए पहले आप क्या करते हैं, बॉडमास रूल आप जानते हैं, पहले डिवाइड करते हैं, फिर क्या करते हैं भाई, गुणा करते हैं, फिर प्लस करते हैं, फिर माइनस करते हैं। तो यही प्रोसेस आपको अपनाना है। देखिए अगर आपको छब्बीस और ग्यारह छब्बीस से डिवाइड करने में थोड़ा टाइम लग जाएगा, तो ये आपको दो से पहले डिवाइड कर दीजिए तो तेरह आ जाएगा, ठीक है, दो से, और इसको दो से भी काट दीजिए, दो पंचे दस, ठीक है भाई, दो पंचे दस, दो आठ सोलह, दो पंचे दस, ठीक, तो ये दो से कट गया। अब ते, तेरह से डिवाइड कर लीजिए भाई, देखिए तेरह चौको बावन और तेरह पच्चे पैंसठ, तेरह चौको बावन, तेरह पच्चे पैंसठ, मतलब पैंतालीस ये आ गया, पैंतालीस बार जाएगा अगर ग्यारह सौ सत्तर में छब्बीस का भाग लगाएंगे, ठीक है। तो इस तरह से आप कर लिया करिए छोटा करके, ठीक है। तो आप जानते हैं जो संख्या ऊपर से कटे वही संख्या नीचे से भी कटना चाहिए, दो से कट रहा है काट दिए। अब क्या करना है आपको, सिर्फ आप बच्चा है, हम ऊपर वाला पहले सॉल्व कर रहे हैं, नीचे वाला अलग कर लेंगे, ठीक है भाई। चलिए तो देखिए बावन प्लस पैंतालीस, देखिए अब इसको डायरेक्ट गुणा कर दिए, तेरह दूना गुणा करना है, ठीक है, प्लस तेरह दूना छब्बीस, ठीक है, इसको आप, आप इसको जोड़ लीजिए, ठीक है भाई। आप इसको क्या कर लीजिए, जोड़ लीजिए, तो ये जोड़ेंगे तो ये बावन पैंतालीस एक सौ तेईस आएगा, ठीक है, एक सौ तेईस मतलब ये ऊपर वाला आपने कर लिया, ऊपर वाला। अब नीचे वाला देखिए, देखिए टू है प्लस का, देखिए मिक्स फ्रैक्शन में है, ठीक है, तो इसको आठ का नौ आठ एक नौ बटा आठ लिख सकते हैं, और गुणा को पहले करना है, गुणा को का मतलब गुणा भाई, का मतलब गुणा, ठीक है, तो ये गुणा का सिंबल लगा दीजिए दो, और ये चार का नम चार एक पाँच, माइनस का पाँच बटा चार हो जाएगा। तो पहले कहा था इसमें आपको गुणा वाला का वाला करना है, तो दो चौकाट, तो क्या हुआ दो प्लस का नौ बटे चार माइनस का पाँच बटा चार, तो देखिए चार जो है एलसीएम ले लीजिए, चार एलसीएम ले लीजिए, तो चार दूना आठ, चार दूना आठ हो जाएगा, प्लस का नाइन माइनस का पाँच, ठीक है भाई, तो जोड़ लीजिए इसको, तो नौ आठ सत्रह, सत्रह में से पाँच गए तो बारह, ठीक है भाई, तो बारह बटे चार आ गया, चार तिहाई बारह, ठीक है, तो तीन नीचे आ गया, ये पूरा सॉल्व करने पर नीचे तीन आ, तीन से अब इसको डिवाइड कर दीजिए भाई, तीन चौक बारह, तीन करने में तीन, तो इकतालीस आपका आंसर आ जाएगा, तो सी नंबर आपका ऑप्शन सही हो जाएगा। तो इस प्रकार के प्रश्न को पहले ऊपर वाला कर लिया करिए, फिर नीचे वाला, ठीक है, तो ये आपको आसानी से बन जाएगा। चलिए आइए देखते हैं अगला है, अब ये देखिए, ये प्रश्न भी काफ़ी इंपॉर्टेंट भाई, निम्न का योग ज्ञात कीजिए। तो ये आपको भिन्न से प्रश्न है। देखिए इस, इस प्रश्न को कैसे सॉल्व करेंगे, इस प्रश्न को आप कैसे सॉल्व करेंगे। देखिए इस प्रश्न को आप ऐसे लिख सकते हैं, वन बाई नाइन ऐसे लिख दीजिए, प्लस लगाइए। देखिए one by one by six का टू इंटू थ्री लिख सकते हैं, प्लस वन बाई फोर को one by twelve by sorry one by twelve को क्या लिख सकते हैं भाई, थ्री इंटू फोर, ठीक। ऐसे इनको बीस को चार इंटू पाँच लिख सकते हैं, पाँच इंटू छः लिख सकते हैं, तीस को बयालीस को छः इंटू सात ऐसे लिख के डॉट डॉट ऐसे लगा के एक बटा सेवेंटी टू को कैसे लिखेंगे भाई, ये तो नौ गुणे आठ गुणे नौ, ठीक है, नौ आठ बहत्तर, ये कर लीजिए। अब एक आपको फार्मूला बता रहे हैं, जल्दी से हो जाएगा ठीक से, और मेथड है लेकिन आपको देखिए वन बाई डी, ठीक है भाई, वन बाई डी ब्रैकेट लगाइए, वन अपान एफ माइनस का वन अपान एल, ठीक है, ये आपको फार्मूला लगा देना है। अब देखिए डी क्या है भाई, वन डी क्या है, डी जो है प्रथम पद की पहली तथा दूस-, दूसरी अंक का अंतर। अब प्रथम पद का मतलब यहाँ से लेना है प्रथम पद, ये जो ब्रेक हुए हैं ये नहीं ब्रेक, इसको ऐसे रहने देना नाइन को, एक बटा नाइन को, तो दो अंतर, तो दो और तीन का अंतर क्या होगा भाई, वन होगा। तो डी के स्थान पर क्या आ जाएगा, वन आ जाएगा, ठीक है, ब्रैकेट बंद कर लीजिए। वन अप एफ का मतलब भाई प्रथम पद का पहला अंक, ठीक है, प्रथम पद का पहला अंक मतलब पहला अंक ये दो, ठीक है, दो, एक बटा दो हो जाएगा, ठीक है। और एल का मतलब क्या है भाई, अंतिम पद का, अंतिम पद का अंतिम अंक, तो अंतिम अंक मतलब नौ, ठीक है भाई, नौ, तो एक बटा माइनस की ये नौ हो जाएगा, ठीक। इसको सॉल्व करें, ये नाइन अभी बचा है आपका, ठीक है, नाइन आपके बचा है, तो इतना पहले सॉल्व कर लीजिए, तो ये आप, आपका हो जाएगा क्या भी, तो कुछ ये मल्टीप्लाई करेंगे तो एक बटा दो माइनस एक बटा नौ आएगा और नौ बच-, नाइन बचा, देखिए एक बटा ये न-, नाइन अभी नहीं ब्रेक किया, नाइन आपको ध्यान रखना है, प्लस एक बटा दो माइनस एक बटा ये, ये वाला लिख दिया, ये जो आया है, ठीक है। तो आप देखिए ना, एक बटा वन बाई एक बटा नौ, एक बटा नौ कैंसिल हो जाएगा, तो एक बटा दो आंसर आ जाएगा। देखिए इसका ऑप्शन कौन हो जाएगा अभी, तो ऑप्शन पहला ही आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक। तो इस फार्मूले से आप लगा लेंगे, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं अभी, अगला देखते हैं ये क्या है अभी, कहें ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई से 20% अधिक है और बी की ऊंचाई सी की ऊंचाई से 20% कम है, सी की, सी की ऊंचाई डी की ऊंचाई से 30% अधिक है। यदि सी और ए की ऊंचाई के बीच अंतर छः दशमलव आठ सेमी है तो बी की ऊंचाई ज्ञात करें, ठीक है, बी की ऊंचाई ज्ञात करना है। चलिए देखते हैं अभी करते हैं। देखिए यहाँ पे ए बी सी और डी, ठीक है। अब डी को क्या मान लीजिए, डी को आप क्या मानेंगे भी, इसको हंड्रेड मान लीजिए, डी का हंड्रेड कर लीजिए, ठीक है। डी को हम हंड्रेड, हंड्रेड परसेंट ले, हंड्रेड लेंगे। अब कह रहा है कि यहाँ देखिए सी की ऊंचाई डी की ऊंचाई से तीस प्रतिशत अधिक है, मतलब ये एक सौ तीस हो जाएगा भाई, तीस प्रतिशत अधिक है मतलब एक सौ तीस हो गया, ठीक है, कामा लगा दीजिए एक सौ तीस, ठीक। इसी प्रकार अब देखिए फिर कह रहा है कि बी, बी की ऊंचाई सी की ऊंचाई से बीस, बीस प्रतिशत कम है। तो देखिए 130 का 80 परसेंट निकालेंगे तो कितना आएगा, 104 आएगा। तो ठीक है 104 कैसे आया भाई 104, ये आपको, अरे भाई 130 का, 130 का 80 परसेंट, बीस परसेंट कम हो तो 80 हुआ, इसका निकालेंगे तो कितना आ जाएगा, तेरह अट्ठे एक सौ चार आ गया। आगे देखते हैं, अब कह रहे ए की ऊंचाई बी की ऊंचाई से 20 प्रतिशत अधिक है, ठीक है, ए की ऊंचाई 20 प्रतिशत, अब ए की एक, एक सौ चार का, ठीक है, 120 परसेंट कितना होगा, तो ये आपका निकल के आएगा 124.8 आएगा, ठीक है। आप ये निकालेंगे तो कितना आएगा भाई, 124.8, ये एक आया, ठीक है, ये यहाँ पे ये लिख लीजिए सामने, ठीक है। तो ए का कितना एक सौ, एक सौ चौबीस दशमलव आठ और बी का एक सौ चार, सी का एक सौ तीस है और डी आपने इतना, ये आपका बन गया। अब देखिए आगे क्या कह रहा है, कह रहा है कि सी और ए की ऊंचाई के बीच अंतर 6.8 है, ठीक है, अंतर क्या है भाई 6.8 है, सेमी है, तो बी की ऊंचाई बताइए, बी की ऊंचाई, तो पहले तो इनका अंतर देखिए सी और ए, देखिए सी और ए, अब देखिए 130 में एक, एक, एक सौ चौबीस दशमलव आठ घटाएंगे तो क्या आएगा भाई, क्या आएगा, फाइव पाँच दशमलव दो आएगा, क्या आएगा पाँच दशमलव दो, और पाँच दशमलव दो के अंतर के बराबर होगा तो छः दशमलव आठ हो जाएगा, ठीक है, छः दशमलव आठ हो जाएगा। तो हमको निकालना ये है बी का, बी का कितना एक सौ चार, तो धर दीजिए भाई एक सौ चार, तो यहाँ पे देखिए छः दशमलव आठ गुणे एक सौ चार, इधर लिखिए, तो यहाँ पे छः दशमलव आठ गुणे एक सौ चार बटे आपका कितना हो जाएगा पाँच दशमलव दो, पाँच दशमलव दो, इसको आप कट कर काट करेंगे तो ये आपका एक सौ छत्तीस निकल के आएगा, ठीक है, ऑप्शन नंबर आपका डी यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है, ये आपको इस तरह से करना है, ठीक है। आइए देखते हैं अगला है, तो इसको सॉल्व कर लीजिएगा, नहीं करते नहीं, देखिए ये देखिए इसी को करना है, छः दशमलव आठ गुणे सॉरी बटे दो और गुणे एक सौ चार, क्योंकि बी का एक सौ चार था तो इसी को सॉल्व करना है। तो देखिए ये आपका पॉइंट से पॉइंट क्या हो जाएगा भाई, कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, कैंसिल हो जाएगा। तो अब देखिए इसको कैसे काटेंगे, देखिए दो से कट जाएगा ना, अरे भाई बावन टू जा एक सौ चार होता है ना, तो दो आ गया, ऐसे काट दीजिएगा। अब इसका गुणा करेंगे तो आठ दूनी सोलह छः, तीन दूनी छः, छः दूनी बारह तेरह, एक सौ छत्तीस आ जाएगा, ठीक है। ये सॉल्व करने कर लीजिए, कोई इसमें दिक्कत नहीं है। आइए देखते हैं भैया अगला प्रश्न कह रहे हैं कि उस, उस एक वस्तु को एक तीन सौ अट्ठासी रुपये में बेचा जाता है तो तीन, तीन प्रतिशत की हानि होती है। यदि वस्तु को आठ प्रतिशत के लाभ पर बेचा जाना हो तो इसका विक्रय मूल्य कितना होगा, तो ये आपको भाई बताना है विक्रय मूल्य कितना होगा। चलिए आइए देखते हैं। तो देखिए कह रहे हैं कि एक वस्तु को इतना रुपए में बेचा जाता है, तो एस पी दिया है भाई, एस पी दिया है, एस पी कितना दिया है तीन सौ अट्ठासी, ठीक है, और हानि लॉस हुआ है तीन प्रतिशत का। तो पहले हम क्या निकाल लें भाई, हम वस्तु का सीपी निकाल लें, क्रय मूल्य निकालेंगे। तो क्रय मूल्य निकालेंगे कैसे, सीपी इक्वल टू आप जानते हैं फार्मूला क्या होता है भाई, एसपी। तो एसपी कितना है तीन सौ अट्ठासी बटे तो और तीन परसेंट लॉस, लॉस मतलब सत्तानवे इंटू आपका हंड्रेड, ठीक है। तो ये आपको काट लीजिए, सीपी निकल आएगा। तो ये आपका जाएगा कितनी बार भी, देखिए चार बार जाएगा, ठीक है, चार बार हो जाएगा तो ये चार सौ सीपी आ जाएगा, ठीक है, सीपी चार सौ। अब कह रहे हैं इसको कितने परसेंट, आठ परसेंट के लाभ पर बेचा जा जाना है तो इसका विक्रय मूल्य क्या होगा, तो एस पी बराबर आप जानते हैं, एस पी बराबर होता है सीपी, सीपी कितना है चार सौ इंटू कितना भी आठ परसेंट एक सौ आठ का बेचेंगे, ठीक है, एक सौ आठ का बेचेंगे, नीचे हंड्रेड, ठीक है, यही सॉल्व कर लीजिए, आपको यहाँ पे आ जाएगा, ठीक है। देखिए दो जीरो से दो जीरो आप काट दीजिए, अब इसका गुणा कर दीजिए, चार आठ बत्तीस के दो, तीन कैरी और चार का नौ चार, चार सौ बत्तीस रुपये हो जाएगा, ठीक। कौन हो जाएगा भैया, ऑप्शन सी सही हो जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं। कहने कि नौ संख्याओं का औसत उन्नीस है, यदि प्रथम चार संख्याओं का औसत चौदह है तो अंतिम पांच संख्याओं का औसत ज्ञात करें, ठीक है। देखिए ये आपको कैसे करना है अभी, तो पहले सभी नौ संख्याओं का योग निकाल लीजिए, तो नौ गुणे उन्नीस, ठीक है, नौ संख्याओं का कितना आ जाएगा भाई इसका उन्नीस नौ एक सौ इकहत्तर आप जानते हैं हो जाएगा, ठीक है, ये नौ का हो गया। फिर प्रथम चार का देखिए, प्रथम चार संख्याओं का औसत चौदह दिया है तो क्या हो जाएगा, चार चार गुणे चौदह गुणे चार कर लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है, आगे करिए पीछे छप्पन हो जाएगा, चौदह चौको छप्पन, ठीक है। ये अब करें कि अंतिम पांच संख्याओं का योग कैसे निकलेगा, तो इनको घटा दीजिए, इनको घटा दीजिए, एक सौ इकहत्तर में एक सौ छप्पन घटाइए कितना आएगा भाई, ये आपका एक सौ पंद्रह आएगा। और पूछा है कि पांच संख्याओं का औसत, तो पांच से भाग दे दीजिए, तो पाँच दूना दस, एक पंक्ति यहीं पंद्रह, तेईस आएगा, राइट, ये हो जाएगा, ठीक है। चलिए आगे देखते हैं। कहने कि एक इलेक्शन में दो प्रत्याशियों के लिए लिए हुए मतदान का अनुपात चार अनुपात नौ था, चार यहाँ है, ठीक है भाई। विजयी प्रत्याशी को कितना मिला भैया, नौ लाख चौरासी हजार तीन सौ इक्कीस मत प्राप्त हुए, तो डाले गए मतों की संख्या कितनी थी, ठीक है। तो ये आपको करना है, ठीक है। तो इसका आप करेंगे तो आप जानते हैं कि ये इसको प्रत्याशी का मत जो है चार एक्स का लीजिए, दूसरे प्रत्याशी का मत नौ एक्स, ठीक है। अब देखिए जो जीता है उसका कितना है भाई, नौ एक्स के इक्वल दिखा दीजिए, नौ एक्स के इक्वल क्या है, अट्ठानवे, अट्ठावन, अट्ठानवे, चार तीन दो एक, ठीक, ये नौ लाख चौरासी हज़ार तीन सौ इक्कीस हो गया, ठीक। तो एक्स की वैल्यू निकाल लीजिए, इसको डिवाइड कर दीजिए नौ से, चार तीन दो एक डिवाइड बाई नौ, तो डिवाइड करने पर आपका कितना आएगा भाई यहाँ पे, तो आप जानते हैं, देखिए नौ एक नौ नौ यहाँ लिख रहे हैं, ठीक है, नौ एक नौ नौ एक बच्चा नौ, फिर आठ उतारेंगे नहीं जाएगा, जीरो करेंगे, ठीक है, और फिर आठ फिर चार इक्यासी हो जाएगा, तो नौ बार जाएगा, ठीक है। ये आपको डिवाइड कर लीजिएगा, ठीक है, इक्यासी और चार तैंतीस, ठीक है, नौ त्रिक सत्ताईस, तीन बार जाएगा, तो मतलब इसको डिवाइड करने पे आपका छः नौ हो जाएगा, ठीक है, मतलब इतना आएगा, ठीक है, इसको जब काटेंगे अब इतना है, ठीक है। अब कुल मत निकाल लीजिए भाई, कुल मत कितने हो गए भाई, नौ चार, नौ प्लस चार बराबर तेरह, तेरह के तेरह यक्स कुल मत हो जाएगा, तो यक्स की वैल्यू आपने तेरह निकाला, तेरह यहाँ से गुणा कर दीजिए, zero nine three six nine में, ये इतना तेरह से गुणा करेंगे तो राइट आंसर आपका कौन सा आ जाएगा भाई यहाँ पे, तो ये आपका एक लाख, हम्म, चौदह लाख, चौदह लाख हो जाएगा, चौदह लाख इक्कीस हज़ार सात सौ सत्तानवे ए नंबर हो जाएगा, ठीक है भाई। इसको आप तेरह से गुणा कर लीजिएगा। अगला देखते हैं, कह रहे हैं एक निश्चित कार्य को पूरा करने के लिए बीस व्यक्तियों को, बीस व्यक्तियों को दिन में आठ घंटे कार्य करते हुए पंद्रह दिनों का समय लगता है। उसी कार्य को चार दिनों में पूरा करने के लिए साठ व्यक्तियों को प्रतिदिन कितने घंटे कार्य करना चाहिए? तो ये वही भाई M one, M one H one D, D one लगा दीजिए फार्मूला। तो देखिए M one H one D one equal to M two D two, M two H two लिख लीजिए, एच टू डी टू, ठीक है। इसी पे रख दीजिए, इसी पे आपको रख दीजिए तो आ जाएगा। तो एम वन कितना है, बीस है, ठीक है भाई, बीस व्यक्ति, ठीक है, मैन हो गया हमसे। और एच मतलब आवर, आवर कितने हैं भाई आपके आठ घंटे, ठीक है, ये आठ घंटे। फिर दिन कितना है, पंद्रह दिन, ठीक है, इक्वल टू लगा दीजिए। और एम टू कितना है, एम टू साठ व्यक्ति, साठ गुणे प्रतिदिन घंटे कार्य करना है, दिनों की संख्या चार है, इंटू आवर्स आपको निकालना है, एच टू निकालना है, काट लीजिए भाई, एच टू, एच टू निकालना है, काट दीजिए। देखिए ये चार पंचे बीस कर दीजिए, कट गया, ठीक है। और ये आपका हो जाएगा पाँच से काट दीजिए भी, पाँच इक्यानवे पाँच, पाँच दूनी दस, बारह पंचे साठ हो गया। चार से काट दीजिए, चार दूना आठ, चार तिहाई बारह, ठीक है, चार तिहाई बारह, तीन पचे पंद्रह, तो ये नीचे दो बच्चा मतलब दस आएगा, ठीक है, पाँच दूना दस, दस आएगा। राइट आंसर डी आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं अगला है, कोई व्यक्ति बिंदु ए से बिंदु बी तक 10 मीटर प्रति सेकंड की चाल से यात्रा करता है और बिंदु, बिंदु बी, बिंदु बी से बिंदु ए तक यक्स किमी प्रति घंटा की चाल से वापस आता है। यदि उसकी औसत चाल 45 किमी प्रति घंटा है तो यक्स का मान ज्ञात करें, ठीक है। ये आपको निकालना है यहाँ पे, ठीक है। देखिए कह रहे हैं कि कोई व्यक्ति बिंदु ए से बिंदु बी तक 10 मीटर प्रति सेकंड की चाल से यात्रा करता है, तो इसको किमी प्रति घंटा, तो यक्स का मान है, तो किमी प्रति घंटा में आपको इसको चेंज कर लीजिए। 10 मीटर प्रति सेकंड को किमी प्रति घंटा, देखिए किमी प्रति घंटा चेंज करने के लिए अठारह, अठारह बटे पाँच से आपको गुणा करना है, ठीक है। मीटर प्रति सेकंड में करेगा तो पाँच बटे अठारह कर दीजिए, कर दीजिएगा गुणा बस। देखिए पाँच दूना दस मतलब अठारह दूनी छत्तीस, छत्तीस की किमी प्रति आवर के हिसाब से स्पीड है, ठीक है। तो अब देखिए प्रश्न, प्रश्न के अनुसार आपको करना है, ठीक है। देखिए, देखिए चाल एक, एक बार जाएगा एक बार आएगा तो दो गुणे छत्तीस और गुणे एक्स है, ठीक है। हाँ, तो यक्स का मान के तो ठीक है यक्स कर देंगे बटे छत्तीस प्लस का यक्स इक्वल टू पैंतालीस, ठीक है। ये आपको करेंगे औसत चाल आपको दी रखी है पैंतालीस, तो इसी को सॉल्व कर लीजिए तो आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। तो ये आपका हो जाएगा, देखिए छत्तीस दूना बहत्तर हो जाएगा यक्स, ठीक है। अब इसको सॉल्व करिएगा तो ये आपका निकल के आएगा कितना भाई, साठ किमी प्रति घंटा आ जाएगा, ठीक। तो ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। इसको सॉल्व कर लीजिएगा।
एक व्यक्ति अपनी कुल यात्रा का एक तीन बटा सात भाग ट्रेन से, पाँच बटा चौदह भाग बस से और शेष तीन किमी पैदल तय करता है, उसके द्वारा तय की गई कुल दूरी ज्ञात कीजिए। अब उसकी कुल दूरी आपको यहाँ पर निकालना है, ठीक है। तो देखिए हम मान लेंगे उस व्यक्ति की कुल दूरी कितनी है, यक्स है, ठीक है। टोटल डिस्टेंस क्या हो गई, यक्स हो, यक्स ले लेंगे। अब ट्रेन द्वारा तय दूरी, ट्रेन उसका ट्रेन द्वारा मतलब कुल दूरी का, का मतलब गुणा कर दीजिए यक्स गुणे सात बटा सॉरी तीन बटा सात है, तीन बटा सात, तो ये आपका थ्री एक्स बाई सेवन ये आपका आ गई ट्रेन द्वारा तय दूरी, ठीक है। इसी प्रकार बस द्वारा दूरी यक कुल दूरी का, तो यक्स गुणे पाँच बटा चौदह, तो क्या आ जाएगा भाई, पाँच यक्स बटे चौदह, ये बस द्वारा द्वारा तय दूरी हो गई, ठीक है। कुल दूरी आपकी यक्स है, ठीक, ठीक है। अब शेष दूरी क्या हो जाएगी भाई, शेष दूरी निकाल लीजिए, शेष दूरी क्या हो जाएगी, एक्स माइनस का ये three x by seven plus five x बटे चौदह, यहाँ नीचे लिख दे रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको ध्यान दीजिएगा यहाँ पे ये, ठीक है, चौदह इधर लिख। अब इसका एलसीएम आप ले लीजिए, तो चौदह जो है आपका जानते हैं एलसीएम हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका घट के यहाँ से करते हैं, तो यक्स माइनस का हो जाएगा सात, छः आ जाएगा, छः यक्स हो जाएगा प्लस का पाँच यक्स, ठीक है, बटे चौदह, सॉल्व कर लीजिए तो ये छः पाँच ग्यारह बटे चौदह हो जाएगा, तो यक्स माइनस ग्यारह यक्स बटे चौदह, तो चौदह करना चौदह हो जाएगा ग्यारह, तो बचेगा ग्यारह घट जाएगा, तो कितना आ जाएगा भाई यहाँ पे आपका तीन यक्स बटे चौदह हो जाएगा, तीन यक्स बटे चौदह, ये शेष है, ठीक है, शेष है, लेकिन आपको यहाँ फिर दे दिया गया है, ठीक है। तो तीन यक्स बटे चौदह जो है ये शेष आपकी क्या आई, दूरी, शेष दूरी बची है, और शेष दूरी आपको यहाँ पे दिया है, और शेष तीन की भी पैदल तय करता है, ठीक है। तो इसी शेष के इक्वल दिखा देंगे भाई, थ्री एक्स बटे चौदह इक्वल टू तीन के, ठीक है, ठीक, तीन से तीन ये कैंसिल हो जाएगा, तो यक्स बराबर कितना आ जाएगा भाई, यक्स ये बराबर यहाँ लिख दे रहे हैं यक्स बराबर चौदह, ठीक, क्रॉस मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, ये तो ये आपका राइट आंसर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर यहाँ पे आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार आपको करना है। अगला देखते हैं, कहने कि यदि साधारण ब्याज वार्षिक दर दर आठ प्रतिशत से बढ़ाकर बारह से एक बटा दो प्रतिशत हो जाती है तो एक व्यक्ति वार्षिक आय में इतना रुपए की वृद्धि होती है, मूलधन ज्ञात करें, ठीक है, मूलधन ज्ञात करें। देखिए इसको आप घटा लीजिए, कितना आएगा भाई यहाँ पे, तो ये देखिए आ जाएगा इसका, अगर बारह को दशमलव में चेंज कर लीजिए, देखिए तो बारह दूना बारह करना बारह दो चौदह, ठीक है, या ऐसे बारह दशमलव पाँच आ जाएगा, ठीक है। इसका मतलब आप लिख सकते हैं बारह से एक बटा दो का मतलब प्रतिशत को क्या लिख सकते हैं, बारह दशमलव पाँच लिख सकते हैं। तो देखिए कितना ज़्यादा है, तो ये आपका ध्यान देना है। तो ये सब्ट्रैक्ट कर दीजिए, आठ प्रतिशत और बारह दशमलव पाँच प्रतिशत घटाएंगे तो चार दशमलव पाँच प्रतिशत हो जाएगा, ठीक है। इसका माइनस कर दीजिए, तो इसी के बराबर आपको क्या दिखाना है भाई, चार सौ उनसठ है, ठीक है। चार सौ उनसठ की वृद्धि होती है, तो भाई वृद्धि ही तो हुई, चार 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 दशमलव पाँच प्रतिशत इक्वल टू क्या हो जाएगा, चार सौ उनसठ, ठीक है, इतना हो गया। अब इसको क्या करिए, डिवाइड कर दीजिए, तो ये आपका आ जाएगा सौ प्रतिशत निकाल लीजिए, सौ प्रतिशत इक्वल टू तो चार सौ उनसठ बटे क्या हो जाएगा, चार दशमलव पाँच इंटू हंड्रेड, ठीक है भाई, हंड्रेड सौ परसेंट, इसी को काट लीजिए, ठीक है। देखिए देखिए यहाँ से आपको ब्रेक कर लीजिएगा तो आपका कितना आ जाएगा, देखिए नीचे आपका चार दशमलव पाँच है तो ऊपर चला जाएगा, जीरो बढ़ जाएगा, डेसिमल खत्म हो गया दशमलव, ठीक है। अब क्या काटेंगे भाई, पाँच से काट लीजिए, पाँच नवा पैंतालीस, पाँच दूना दस और दो सौ ऊपर बचेगा, ठीक है। अब देखिए नौ से कट जाएगा, हाँ नौ से कट जाएगा, नौ पच्चीस पैंतालीस, नौ इक्यानवे इक्यावन, ठीक है। इक्यावन दूना कितना होता भाई, एक सौ चार, एक सौ सॉरी एक सौ दो हो जाएगा, एक सौ दो, इन्हीं को दो सौ गुणे इक्यावन कर लीजिए बस, आपका दो सौ गुणे तो एक सौ दो और दो जीरो बढ़ा दीजिए तो दस हज़ार दो सौ। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा आपका, देखिए ऑप्शन सी यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है, सी ऑप्शन आपका सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपको दो सौ गुणे इक्यावन करेंगे तो ये आ जाएगा, ठीक है। तो आपको यही आपकी वृद्धि के इक्वल यही वृद्धि करें, वृद्धि आई होती है तो इसी को जब इनका अंतर निकाल लेंगे आठ परसेंट और बारह से एक बटा दो परसेंट के इक्वल दिखा देंगे, सॉल्व करेंगे हंड्रेड परसेंट निकाल लीजिए, आंसर आ जाएगा। आइए देखते हैं भैया अगला है। अगला करें कि एक आयत की एक भुजा और एक विकर्ण की लंबाइयां क्रमशः तिरसठ सेमी और पैंसठ सेमी हैं। उस उस वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इस आयत का आयत का एक बटा सात है। ये आपको करना है अभी, ये आपको करना है। तो देखिए आयत आप जानते हैं ऐसे होता है, बना लीजिए फिगर भी, ठीक है। अब कह रहे हैं कि एक आयत की एक भुजा और एक विकर्ण की लंबाई क्रमशः, देखिए ये विकर्ण होता है बीच से दोनों को मिलाएंगे, विकर्ण हो गया कितना भाई पैंसठ, ठीक है, और एक भुजा जो भी मान लीजिए इसमें आपको तिरसठ दिया है, ठीक है। तो अगला मान लीजिए बेस आपको निकालना है, ठीक है। तो पाइथागोरस थ्योरम लगाएंगे यहाँ पे, अगली भुजा निकालने के लिए पाइथागोरस थ्योरम लगा देंगे, ठीक है भाई। यहाँ पे तो पैंस मान लीजिए बे, बेस निकालना है तो क्या हो जाएगा, रूट में लगा जाए हो जाएगा पैंसठ का स्क्वायर माइनस का तिरसठ का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है। तो ये आपका जब इनका करोगे तो पैंसठ स्क्वायर कितना आएगा, ये बयालीस सौ पच्चीस आ जाएगा, माइनस तिरसठ का स्क्वायर कितना आएगा, उनतालीस सौ उनहत्तर हो जाएगा, थ्री नाइन सिक्स नाइन, ठीक है। सब्ट्रैक्ट करेंगे तो दो सौ छप्पन आ जाएगा, ठीक है भाई, रूट में है, ठीक है, दो सौ रूट में दो सौ छप्पन। अब दो सौ छप्पन किसका स्क्वायर होता है, ये आप जानते हैं सोलह का होता है, ठीक है। तो ये बी आपका क्या आ गया, बी बेस निकल आया सोलह, ठीक है भाई, सोलह। अब देखिए अब कह रहे हैं कि वर्ग का क्षेत्रफल, क्या होता है वर्ग का क्षेत्रफल भाई? भुजा स्क्वायर, ठीक है, वर्ग का क्षेत्रफल कह रहे ना, एक आयत की, की एक भुजा और एक विकर्ण की लंबाई इतनी है, उस वर्ग का परिमाप ज्ञात कीजिए जिसका क्षेत्रफल इस आयत का एक बटा सात है, ठीक है। तो अब उसकी क्या हो जाएगा, उसके वर्ग के भुजा के बराबर होगा तो वर्ग का क्षेत्रफल निकाल लेंगे, ठीक है। और उसके क्या है, एक बटा सात है, तो ती-, तो वर्ग का क्षेत्रफल क्या होता है, भुजा स्क्वायर, तो उसी के तिरसठ गुणे सोलह उसका एक बटा सात, ठीक है भाई, एक सौ बटा सात, सात नवाई तिरसठ कर देंगे और फिर आपको गुणा करें सोलह नवाई एक सौ चौवालीस, एक सौ चौवालीस तो क्षेत्रफल आ गया, ठीक है भाई। अब वर्ग की भुजा कैसे निकलेगी, वर्ग की भुजा इसका अंडर रूट कर दीजिए, वर्ग की भुजा अंडर रूट तो एक सौ चौवालीस किसका वर्ग है, बारह का है, ठीक है, बारह का है, तो बारह जो है आपका हो गया वर्ग की भुजा, ठीक है। अब वर्ग का परिमाप आप जानते हैं भाई, चार गुणे भुजा होता है, तो बारह चौक अड़तालीस हो जाएगा, ठीक है। वर्ग का आपको वर्ग का क्या, वर, उस वर्ग का परिमाप निकालना है, तो वर्ग का परिमाप फार्मूला क्या होता है, चार गुणे भुजा, तो भुजा आई कितनी, बारह, बारह चौक अड़तालीस, ऑप्शन बी आपका ये सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला है, एक संख्या को तीन हजार तीन से गुणा किया गया और उसके बाद सात से ग्यारह और तेरह के लघुत्तम समापवर्त द्वारा विभाजित किया गया और फिर स्वयं से विभाजित किया गया, परिणाम ज्ञात करें। बताइए यहाँ पे देखिए इसको कैसे करना है। करें कि एक संख्या को तीन हजार तीन से गुणा किया, अब हमें संख्या नहीं पता, हम मान लेंगे क्या भाई संख्या यक्स है, तो इसको तीन हजार तीन को उस संख्या से कह रहे हैं गुणा करा दीजिए, गुणा सॉरी यक्स गुणा करा दीजिए, यक्स से मान लीजिए वो संख्या है। फिर कह रहे हैं उसके बाद उसे सात ग्यारह तेरह का लघुत्तम द्वारा विभाजित किया जाता है, मतलब इसका लाशा निकाल लीजिए, सात ग्यारह और तेरह का लाशा से इसको भाग देना है। फिर आगे भी देखिए भाई, कह रहे हैं कि और फिर स्वयं से विभाजित किया गया, ठीक है, स्वयं से विभाजित किया गया, बाद में अभी अभी इसको पहले सॉल्व करिए, फिर स्वयं से विभाजित किया, पहले इतना करिए सॉल्व करिए। तो देखिए ये इसको आप एलसीएम ही क्या देखिए सब ये, और ये आपकी कौन सी नंबर है, अभाज्य संख्याएं हैं, तो अभाज्य संख्याएं का कोई एलसीएम वही होगा जो इनका गुणा ही अभाज्य संख्या होती है। तो इनको क्या कर लिख सकते हैं, three zero three into x बटे सात गुणे ग्यारह गुणे तेरह, इसको आप डिवाइड करिए भाई, डिवाइड करने पर कितना आएगा, देखिए ग्यारह से पहले इसको काट दीजिए भाई, ग्यारह से काटिए, देखिए ग्यारह दूना बाईस, दो बार जाएगा तो बच्चा कितना, ग्यारह दूना बाईस आठ, तो ये अस्सी हो जाएगा, तो ग्यारह सत्तर सतहत्तर, तीन बचा ग्यारह सत्तर सतहत्तर कट गया, ठीक है। अब किससे काट दीजिए भाई, अब सात से काट दीजिए, सात तरीके इक्कीस, इक्कीस ग्यारह, देखिए भाई तो ग्यारह हम्म, आठ ग्यारह सतहत्तर और तीन, अच्छा ग्यारह तीन तैंतीस होगा, यहाँ पे सात नहीं होगा, ठीक है, ये ठीक है, अब ये कट जाएगा, ठीक है। तो सात तिरिक इक्कीस और सात नवाई तिरसठ, सात तिरिक इक्कीस और सात नवाई तिरसठ, तेरह तिया उनतालीस, ठीक है। और यक्स ये बचा है तो तीन यक्स बच गया भाई, तीन यक्स बच गया। अब आगे देखिए कह रहा है कि किया और फिर स्वयं से विभाजित किया गया, फिर मतलब आपको स्वयं से विभाजित, मतलब स्वयं मतलब वही नंबर से, तो यक्स से नंबर थी वो यक्स यक्स कर गया, कितना है तीन आ गया, ऑप्शन सी सही हो जाएगा। बाद में कह रहे हैं स्वयं उसी संख्या से फिर से विभाजित किया गया, ठीक है, तो इस प्रकार आपका ऑप्शन नंबर कौन सा हो जाएगा, सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। आइए देखते हैं, कह रहे हैं कि दस एक्स प्लस पाँच अनुपात बयालीस एक्स प्लस आठ, फिर कह रहे हैं कि पाँच अनुपात आठ का तिगुना अनुपात है तो यक्स क्यूब ज्ञात कीजिए। चलिए इसको ज्ञात करते हैं अभी। तो इनका अनुपात पहले कह रहे हैं कि दस यक्स प्लस पाँच अनुपाते लगा दीजिए बयालीस एक्स प्लस बयालीस एक्स प्लस का आठ, ठीक है, इक्वल टू कह रहे हैं कि पाँच बटा आठ इसी के इक्वल है, ठीक है। अब इन्हीं को आपको क्या करना है, इसका तीन गुना सॉल्व कर लीजिए, क्यू एक्स क्यूब के इक्वल है, ठीक है। तो ये आपको सॉल्व करिएगा इसको तो आपका क्या हो जाएगा, ठीक है, तिगुना आठ, अच्छा पाँच अनुपात आठ का तिगुना है, तिगुना मतलब इसको आप क्या कर दीजिए, होल पावर कर दीजिएगा क्यूब में, ठीक है, क्यूब कर लीजिए, इसको सॉल्व करेंगे, फिर यक्स की वैल्यू इसमें आ जाएगी, यक्स की वैल्यू जो आएगी उसका देखिए यक्स की वैल्यू यहाँ पर निकल के कितना आएगी भाई, बारह आएगी, ठीक है, बारह आएगी, ठीक है। अब बारह का क्यूब कर लीजिएगा, आंसर आपका मिल जाएगा, तो सत्रह सौ अट्ठाईस इसका राइट आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसको आप सॉल्व करिएगा, ठीक है, इसका क्यूब कर दीजिए, पाँच का क्यूब आठ, पाँच की क्यूब आप जानते हैं क्या आता है, एक सौ पच्चीस और आठ का क्यूब पाँच सौ बारह, फिर क्रॉस मल्टीप्लाई करके आपको एक्स की वैल्यू निकालना रहेगा, जो एक्स की वैल्यू आएगी उसका फिर तीन बार गुणा कर देना, मतलब उसके पावर तीन निकाल लेना, तो बारह आएगा, बारह का तीन करेंगे तो सत्रह सौ अट्ठाईस आ जाएगा, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, कहना कि चालीस के वर्ग के चालीस प्रतिशत का चौथाई भाग ज्ञात करें, ठीक है। देखिए कहना कि चालीस के वर्ग मतलब चालीस का वर्ग कर दीजिए, ठीक है, वर्ग के, फिर कहना कि चालीस प्रतिशत, चालीस प्रतिशत मतलब ये, फिर का चौथाई भाग मतलब एक बटा चार कर दीजिए, सॉल्व कर लीजिए, यही कह रहे हैं, ठीक है। तो ये आपको करना है, ठीक है। तो इसको लिख सकते हैं चालीस गुणे चालीस गुणे चालीस बटे हंड्रेड गुणे एक बटा चार, सॉल्व कर लीजिए क्या आ जाएगा अभी। देखो एक, एक जीरो एक जीरो कट जाएगा, ये, ये जीरो कट गया, चार से चार कट गया, तो ये चालीस गुणे चार हो जाएगा, ठीक है। यहाँ पे आपको कौन सा, एक दो, ठीक है, हाँ चार चौक सोलह, चार चौक सोलह एक सौ साठ आ जाएगा, ठीक है। चालीस गुणे चार क्या हो जाएगा, एक सौ साठ। राइट आंसर कौन सा हो जाएगा भी आपका सी सही हो जाएगा।
अगला है, कहना कि यदि बिक्री मूल्य तीन गुना किया जाए तो लाभ पाँच गुना हो जाता है, लाभ ज्ञात करें भी। तो ये आपको बताना है, तो यहाँ पे आपको ज्ञात करना है। सही ऑप्शन या आंसर कौन सा हो जाएगा। चलिए भी देखते हैं। कहना यदि बिक्री मूल्य तीन गुना किया जाए तो लाभ पाँच गुना हो जाता है, लाभ ज्ञात करें। आइए देखते हैं भी। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है। देखिए अगला कहना कि यदि बिक्री मूल्य तीन गुना किया जाए तो लाभ पाँच गुना हो जाता है, लाभ ज्ञात करें, ठीक। तो देखिए लेट कर लीजिए सीपी जो है क्या है, यक्स, और एसपी क्या है, आप कर लीजिए वाई, ठीक। तो आप कहना यदि बिक्री मूल्य तीन गुना किया जाए तो, और लाभ बराबर आप जानते हैं क्या होता है अभी, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य होता है, ठीक है। तो ये आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पे आपको जब विक्रय मूल्य तीन गुना किया जाए तब जो है विक्रय मूल्य कितना हो जाएगा, थ्री वाई हो जाएगा, ठीक है, और, और क्रय मूल्य आपका यक्स रहेगा, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहे हैं कि जब तीन गुना किया जाए तो लाभ जो है पाँच गुना हो जाता है, ठीक है। तो लाभ बराबर आप जानते हैं तो वाई माइनस यक्स हो जाएगा, वाई आपने विक्रय मान, माना है और यक्स क्रय हो जाएगा, तो प्रॉफिट इक्वल टू ये फार्मूला इसी पे अप्लाई कर दीजिए। तो क्या हो जाएगा, थ्री वाई माइनस यक्स हो जाएगा इक्वल टू पाँच गुना कर दीजिए, ठीक है भाई, पाँच गुना कर दीजिए वाई माइनस यक्स, इसी को आपको सॉल्व करना है, ठीक है। तो ये हो जाएगा थ्री वाई माइनस यक्स, तो इक्वल पाँच वाई माइनस का पाँच यक्स हो जाएगा, ठीक है, पाँच यक्स हो जाएगा। अब इस इधर आपको वाई को इधर लाइए और यक्स को उधर ला जाइए, ले जाइएगा, तो ये हो जाएगा माइनस का टू वाई इक्वल टू क्या, माइनस का फोर एक्स, ठीक है। एक्स एक्स कट जाएगा, तो क्या हो जाएगा भाई, यहाँ पे आपका यहाँ लिख रहे हैं तो y को नीचे x को इधर ला लीजिए, तो आपका हो जाएगा चार बटा दो आ जाएगा, चार बटा दो आ जाएगा, तो काट देंगे तो दो एक दो, दो दूना चार, तो क्या आ जाएगा भाई, दो बटा वन आ जाएगा, ठीक है। Y की जो विक्रय मूल्य आपका क्या होगा, दो और क्रय मूल्य वन आया है, तो इनका अंतर देखिए कितने का है, वन का, वन का अंतर है, और किस पे निकाला जाता है, सीपी पे मेरा वन इंटू हंड्रेड, ठीक है, इंटू हंड्रेड, तो कितना आ जाएगा भाई आपका हंड्रेड आ जाएगा, ऑप्शन बी आपका यहाँ सही हो जाएगा, ठीक है। तो ये है, तो लाभ बराबर आप जानते हैं ना, प्रॉफिट इक्वल टू क्या हो जाएगा भाई, भाई लाभ अपान सीपी इंटू हंड्रेड, तो लाभ कितने का है, दो, एक का, एक लिखेंगे नीचे सीपी वन इंटू हंड्रेड, तो हंड्रेड परसेंट आ जाएगा, बी नंबर सही हो जाएगा। आइए देखते हैं अगला है, कहने कि यक्स, यक्स कोई आदमी है, रुपए बयालीस हजार में एक स्कूटर खरीदता है, वह मरम्मत पर छह हजार रुपये खर्च करता है और स्कूटर को चौवन हजार में बेचता है, उसका लाभ क्या है, ये आपको बताना है, ठीक है। आसान प्रश्न भी, इसको आप करेंगे तो नहीं, इसमें निकाल लेंगे, देखिए दो, उसको, उस, उसका कुल खर्च ही क्या होगा, क्रय मूल्य, कुल खर्च ही क्रय मूल्य हो जाएगा। बयालीस सौ, छः सौ, अड़तालीस सौ रुपये उसने खर्च कर दिया, मतलब कि उसका सीपी कितना पड़ा, अड़तालीस हज़ार, ठीक है, सीपी, ठीक है भाई, बयालीस हज़ार और छः हज़ार जोड़ेंगे तो अड़तालीस हज़ार, और एसपी कितना दिया है, चौवन हज़ार, तो घटा लीजिए भाई चौवन हज़ार तो इसका लाभ कितना निकल के आएगा, लाभ छः हज़ार आएगा भाई, अड़तालीस सौ, अड़तालीस हज़ार में चौवन हज़ार घटाएंगे तो कितना आएगा, छः हज़ार आएगा ना, हाँ छः हज़ार आएगा, ठीक है, छः हज़ार आएगा। अब इसका लाभ प्रतिशत आप फार्मूला लगाना जानते हैं भाई, प्रॉफिट परसेंटेज इक्वल टू क्या होता है, लाभ, लाभ छः हज़ार लिखेंगे, लाभ हमेशा आप जानते हैं क्रय मूल्य पर ही होता है, टोटल कितना अड़तालीस सौ, अड़तालीस हज़ार गुणे सौ, ठीक है, काट लीजिए दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, एक जीरो से एक जीरो काट दीजिए, तो ये जाएगा आपका कितनी बार भी छः से काट दीजिए, सौ आ जाएगा ऊपर, और छः सत छः सत्ते बे छः आठ आठ, तो दस बटे ऊपर कितना सौ, सौ बटे आठ, सौ बटे आठ का जब भाग देंगे तो बारह दशमलव पाँच आएगा, ठीक है भाई, तो बी नंबर आ जाएगा, ठीक है, तो ये आपका सौ बटा आठ में भाग देंगे तो बारह दशमलव पाँच आएगा, ऑप्शन बी जो है हो जाएगा बारह दशमलव पाँच प्रतिशत का लाभ हुआ। कहें कि एक सौ दस लागत वाली एक वस्तु रुपए एक सौ चार दशमलव पाँच में बेची गई, कितनी छूट की पेशकश की गई, तो छूट प्रतिशत आप परसेंटेज जानते हैं, ये आपको लगा देना है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको देखिए इसमें जब सब्ट्रैक्ट करेंगे एक सौ दस में एक सौ चार दशमलव पाँच का, तो छूट कितने का, पचपन का, ठीक है, किस पे मिली है, एक सौ दस पे मिला है, गुणे हंड्रेड कर देंगे तो इसको काट पीट करेंगे तो ग्यारह पचे पचपन, ठीक है, एक जीरो से ये आपका कट गया, नीचे दशमलव आएगा, ठीक है, तो पाँच दस, इसको सब्ट्रैक्ट, पाँच दशमलव पाँच का क्या है, छूट मिला है, ठीक है, तो इसको आप छूट परसेंटेज निकालेंगे तो ग्यारह पचे पचपन और नीचे एक जीरो और दशमलव लगा तो जीरो बढ़ जाए, जीरो जीरो कैंसिल हो जाएगा तो पाँच आंसर आ जाएगा, ठीक है भाई, ऑप्शन बी हो जाएगा, ठीक है। चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश किए गए धन की राशि दो वर्षों में इतना और तीन वर्षों में इतना हो गई, ब्याज दर ज्ञात करें, ठीक है, ब्याज दर आपको यहाँ पर बताना है, ठीक है। चलिए भाई ब्याज दर बताते हैं, तो इसको कुछ नहीं करिए, इसको आपको करिए सोलह सौ अस्सी डिवाइड कर दीजिए सोलह सौ, तो ये आपका एक जीरो से एक जीरो कट जाएगा, ठीक है, तो चार चौको सोलह चालीस नीचे आ जाएगा, चार चौको सोलह चार दूना आठ बयालीस हो जाएगा, और एक बार कर दीजिए भाई दो से, तो बीस नीचे आ जाएगा, इक्कीस ऊपर आ जाएगा। अंतर कितने का है भाई इसका देखिए, एक का, ठीक है, एक का बटे चालीस गुणे हंड्रेड, ठीक है, काट लीजिए इसको, अरे नीचे बीस बचा है, सॉरी नीचे आपका बीस, बीस ही तो बचा है, गुणे हंड्रेड, ठीक है, तो ये राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा, बीस पंचे सौ, ठीक है, पाँच परसेंट आएगा, ऑप्शन ए आपका यहाँ बिल्कुल सही हो जाएगा, ठीक है। अगला देखते हैं, कहें चक्रवृद्धि ब्याज पर निवेश पच्चीस हजार की राशि एक वर्ष में अर्धवार्षिक चार प्रतिशत वर्ष की दर से बढ़कर कितनी हो जाएगी। देखिए अर्धवार्षिक आए तो आपको ईयर को छमाही छमाही मतलब दो छमाही होती है तो ये दो टाइम आपका टू हो जाएगा, ठीक है, और रेट को हमेशा दो से भाग कर दीजिए करिए, तो रेट आपका कितना है दो प्रतिशत, ठीक है, दो से अर्धवार्षिक का है भाई, ठीक है, ध्यान रखिएगा। और एक वर्ष में दो छमाही तो टी दो लिख लीजिए, समय आ गया दो छमाही, और आर जो है इसका चार परसेंट है, दो से डिवाइड कर दीजिए दो परसेंट, ठीक है। अब देखिए आपको लगा देना है देखिए अब ये प्रतिशत को, दो प्रतिशत को आपको इसको फ्रैक्शन में चेंज करिए तो दो बटा कितना हो जाएगा, सौ हो जाएगा, तो एक बटा कितना हो जाएगा, पचास हो जाएगा। तो अब एक, एक बटा पचास हो गया, तो देखिए पचास से कितना हुआ, इक्यावन, दो बार से दो बार करेंगे, पचास से इक्यावन, ठीक। अब इनका गुणा करिए, पच्चीस पाँच पच्चीस पच्चीस और डबल जीरो पच्चीस सौ आ जाएगा, और इक्यावन का गुणा, इक्यावन गुणा इक्यावन कितना होता है भाई, इक्यावन का स्क्वायर छब्बीस सौ एक होता है। इनका अंतर देखिए, नहीं अंतर अभी अंतर में नहीं दिखाने की जरूरत है। देखिए पच्चीस हज़ार को पच्चीस सौ से डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, देखिए तो किसका कितना गुना आता है, ये आपको गुना निकाल लेना है। ये देखिए दो जीरो से दो जीरो, पच्चीस इक्यानवे पच्चीस मतलब दस गुना आया, तो इसका दस गुना कर दीजिए भाई, छब्बीस, छब्बीस सौ एक का दस गुना कितना हो जाएगा, तो ये राइट आंसर आपका कौन सा हो जाएगा भाई, यहाँ पे ऑप्शन नंबर यहाँ पे कौन सा हो जाएगा, देखिए बी नंबर हो जाएगा छब्बीस हज़ार दस, ठीक है। तो ये आपको आराम से कर लीजिए, अर्धवार्षिक है तो आप समझिए उसको आपको छमाही में बदल लीजिए और ब्याज को दो से, रेट को दो से भाग दे दीजिए, ठीक है। तो आपको निकाल लेना है ऐसे। अगला देखते हैं, कर ए ने इतना के साथ एक कारोबार शुरू किया, बी कुछ समय के बाद इतना के साथ शामिल हुआ, यदि वर्ष के अंत में तीन अनुपात एक अनुपात का लाभ साझा किया जाता है तो बी कितने महीने बाद शामिल हुआ। तो इस प्रकार के प्रश्न आपसे भाई पूछा जाता है, ठीक है। ये आपका साझेदारी से प्रश्न है, ठीक है। तो देखिए इसको कैसे करेंगे, चलिए भाई, तो एक जने पचहत्तर, ए जो है पचहत्तर का निवेश करता है, ठीक है, शुरू किया मतलब कि ए पहले शुरू किया गया है भाई, तो ये पचहत्तर हज़ार है ना, ठीक है, पचहत्तर हज़ार का से कारोबार ए ने शुरू किया। फिर तो देखिए ए ने पूरे साल किया है ना, तो बारह से गुणा कर दीजिए, बटे कर दीजिए, और बाद में जो अब सी जुड़ रहा है, ठीक है, ये नहीं पता, तो कितना से सैंतीस हज़ार लगा के, लेकिन कित, कितने पूछा है, बी कितने महीने बाद शामिल हुआ, तो बारह में से माइनस का एक्स कर देंगे, इक्वल टू लाभ इनका तीन अनुपात एक, यही सॉल्व कर लीजिए, आंसर आपको तुरंत मिल जाएगा, ठीक है। तो आप इसको सॉल्व करिएगा, तो इसको देखिए सॉल्व करेंगे कैसे, देखिए दो, ये दो जीरो से दो जीरो काट दीजिए, ठीक है, दो क्यों तीन, हाँ तीन जीरो तीन जीरो काट दीजिए, ठीक है, और तीन चौको बारह कर दीजिए, ऐसे काट दीजिए, ठीक है। अब आपको क्रॉस मल्टीप्लाई कर लेना है, तो आप सॉल्व करेंगे तो आपका आंसर कितना निकल गया, एक्स की वैल्यू है चार, तो आप सॉल्व करेंगे तो ऑप्शन ए पा जाएंगे, ठीक है। इसको सॉल्व करिए। आइए देखते हैं अगला है, कल एक छात्र के अंक अड़सठ के बजाय क्या कर दिया भाई, अट्ठासी के रूप में दर्ज किए गए थे, इस कारण कक्षा के औसत अंक जीरो दशमलव पाँच से बढ़ गई, कक्षा में छात्रों की संख्या क्या है, इसको आप करिए। देखिए इसमें आपको क्या करना है, अब इनका देखिए अंतर कितने का अंतर, एक छात्र के अंक में कितने का अंतर हो गया, देखिए पहले अड़सठ था भाई, अब उसको अट्ठासी कर दिया गया, तो इसको घटाएंगे तो क्या, आठ में से आठ गन जीरो, आठ में छः गन दो, बीस, बीस का अंतर है, ठीक है, बीस का अंतर ही ये कितने के बढ़ गया है, ये आपका जितना बढ़ा है उसको डिवाइड कर दीजिए, आपका आंसर आ जाएगा, ठीक है। बीस में डिवाइड कर दीजिए जो बढ़ा है दस जीरो दशमलव पाँच का, तो ये ऊपर जाएगा तो एक जीरो बढ़ जाएगा, दशमलव हटेगा तो पाँच चौको बीस चालीस, तो कुल मिला के आपका डी नंबर आपका यहाँ सही हो जाएगा चालीस, ठीक है। तो कक्षा में छात्रों की संख्या क्या है, चालीस।
करें ए बी से दुगुना कुशल है और बी जो है सी से तिगुना कुशल है। यदि अकेले सी कोई काम तीस दिन में पूरा कर सकता है तो वे एक साथ मिलकर उस काम को कितने दिनों में पूरा करेंगे। देखिए भाई ये कैसे करेंगे आपको, अब आपको देखना है, कह रहे हैं कि देखिए सी कोई काम तीस दिन में कर रहे हैं, सी की कैपेसिटी तीस दिन है, ठीक है, ये हो गई, तीस दिन में काम पूरा कर ले रहा है, ठीक है। अब जो है बी जो है सी से तिगुना कुशल है, तिगुना कुशल है मतलब कि दस दिन में इसका तीन गुना ती, तीन से भाग देंगे तो बी का निकल आएगा भाई कितना दिन में करेगा, ये दस ही दिन में कर लेगा। फिर देखिए ए जो है बी से दुगुना कुशल है, मतलब इसको ए को अगर इसको दस को दो से भाग देंगे तो पाँच दिन में कर लेगा। ये आप इनकी कार्य करने की दिन की दिनों की संख्या आ गई। अब इनका क्या ले लीजिए, एलसीएम ले लीजिए। एलसीएम आप जानते हैं तीस आ जाएगा, तीस एक तीस भाई, तीस तिहाई तीस, पाँच छंग तीस। अब इसको जोड़िए छः तीन नौ एक दस, तो टोटल काम कितना है तीस, दस इनकी एक दिन की कार्य क्षमता कितनी है दस, दस से डिवाइड करिए तीन आंसर हो जाएगा, ऑप्शन ए सही हो जाएगा, ठीक है, ऑप्शन ए आपका यहाँ सही हो जाएगा, जैसे कहेगा वैसे कर दीजिए। अगला देखते हैं भाई, अभी दो क्वेश्चन और हैं। कह रहे हैं कि एक हवाई जहाज 250 किमी प्रति घंटे गति से चार घंटे में एक निश्चित दूरी तय करता है। एक घंटे चालीस मिनट में उसी दूरी को तय करने के लिए उसकी गति क्या होनी चाहिए, ये आपको बताना है। तो यहाँ पे आपको ध्यान देना है भी। तो, तो हवाई जहाज की चाल जो है कितनी है 250 किमी प्रति घंटा है, ठीक है। अब चार घंटे में करें तो दूरी निकाल लीजिए भाई, दूरी बराबर क्या होता है, डिस्टेंस, दूरी बराबर क्या होता है चाल गुणे समय। तो 450 किमी प्रति घंटा और चार घंटे दूरी निकल आएगी, कितना आ जाएगा इसका गुणा करेंगे तो एक हज़ार आ जाएगा, ठीक है, एक हज़ार आ गया। अब कहें अब वही दूरी एक घंटे चालीस मिनट तय की जाती है, ठीक है। अब क्या करेंगे, इसको भाग दे दीजिए वही दूरी को कितने से, एक घंटे चालीस मिनट को, तो इसको घंटे में पूरे को बदल लीजिए तो क्या आ जाएगा भाई, तो यहाँ पे पाँच बटा तीन से डिवाइड कर दीजिए, पाँच बटा तीन से तीन ऊपर चला जाएगा तो तीन हज़ार बटे पाँच, तो पाँच छंग तीस, छः छः सौ किमी प्रति घंटा आ जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर आपका सही हो जाएगा, ठीक है। देखिए चालीस, एक घंटे चालीस मिनट को कैसे घंटे में बदले, देखिए भाई चालीस को साठ से भाग दे देना, ठीक है, तो ये आपका पूरा घंटे में बदल जाएगा, तो ये जीरो जीरो कट जाएगा, दो से दो कटा, दो तिहाई छः, तो तीन एक नाम तीन एक पाँच बटा तीन आ गया, ऐसे तीन आया था, ठीक है, ये ध्यान दीजिएगा, ठीक है, पाँच बटा तीन ये आ जाएगा, ठीक। तो ये इस प्रकार से आपको कर लेना है। चलिए आइए देखते हैं अगला है। अब देखिए आखिरी प्रश्न है, कहें यदि एक बस किसी भी स्थान पर न रुके तो वह एक घंटे पैंतालीस किमी तय कर पाती है, और यदि वह सभी स्थानों पर रुके तो वह एक घंटे छत्तीस किमी तय कर पाती है। एक घंटे में बस कितने मिनट रुकती है, ये आपको करना। तो देखिए आपको देखिए बिना रुके चाल माइनस बस की रुक रुक कर चाल बटे बिना रुके चाल कर देना, ठीक है। तो पैंतालीस कर देना गुणे सॉरी माइनस छत्तीस और बिना रुके पैंतालीस, ठीक है, और गुणे साठ, इसी को सॉल्व कर लीजिए, आपका आंसर मिल जाएगा, ठीक है, ये आपका हो जाएगा। देखिए नौ बटे पैंतालीस गुणे हो जाएगा साठ, पैंतालीस में छत्तीस गए नौ बचेगा, ठीक है, नौ पचे पैंतालीस और पाँच से कोटेंगे बारह पंचे साठ, तो ये आपका बारह आंसर हो जाएगा, सी नंबर सही हो जाएगा, ठीक है। तो कौन सा फार्मूला लगाएंगे, बस के रुकने में लगा समय क्या करेंगे फार्मूला, बिना रुके चाल माइनस बस की रुक रुक कर चाल बटे बिना रुके चाल गुणे साठ कर दीजिएगा, आंसर आ जाएगा, ठीक है। तो इस प्रकार जो है आपके पूरे हो जाते हैं ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन, ठीक है। तो आशा करता हूँ ये आपको पसंद आएगा, अगर पसंद आया तो लाइक एंड शेयर कर दीजिएगा, अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिएगा, ठीक है। तो मिलते हैं सेकंड प्रैक्टिस सेट के साथ, ठीक है। तो वीडियो देखने के लिए आपको बहुत बहुत धन्यवाद।